लग रहा है कि हम अनंत कथा इस बार समाप्त कर देंगे। पहले भी हम अनंत सिंह के ही खिलाफ में रहते थे और माननीय लालू यादव जी के बारे में, उनके पूरे खानदान के बारे में, एक एक व्यक्ति के बारे में चोर कहते थे। आज उसी के गोद में बैठ करके गए हैं राजनीति करने के लिए। पूरे bihar के भूमिहारों को उन्होंने शर्मसार करने का काम किया है।
नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। bihar विधानसभा चुनाव का नगाड़ा बज चुका है। अब सभी पार्टियां अपने तरीके से तैयारी कर रही हैं क्योंकि मिशन 2020 एकदम नज़दीक है और इस बार चुनाव का ऐलान पहले ही हो चुका है। एक अक्टूबर से चुनाव की शुरुआत भी हो जाएगी। ऐसे में समय कम है और इस कम समय में सभी पार्टियों को पूरी तैयारी भी करनी है ताकि जीत का सेहरा उनके माथे सज सके। इसी बीच अलग-अलग विधानसभा क्षेत्र से अलग-अलग दावेदार ताल ठोकने के लिए बेकरार हैं। हालांकि उनकी रणनीति क्या है ये जानना भी दिलचस्प है। इसी बीच हमारे साथ mokama vidhan sabha क्षेत्र से संभावित प्रत्याशी JDU, JDU के टिकट से वो वहां से चुनाव लड़ सकते हैं। अब उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उनके लिए रणनीति क्या है, किस तरीके से दमखम के साथ वो चुनावी मैदान में उतरेंगे और क्या कुछ मुद्दा वो जनता के बीच लेकर जाएंगे। इस वक्त हमारे साथ Lalan Singh हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी रणनीति क्या है। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
News4nation के दर्शकों को मेरा प्रणाम।
इस बार का मुद्दा बहुत अलग है। अगर विपक्ष की बात करें तो विपक्ष बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर ताल ठोकने के मूड में दिख रहा है। सत्ता पक्ष की तरफ से चुनावी सौगात भी दी गई है, लेकिन mokama vidhan sabha क्षेत्र से आप जनता के बीच जाना चाहते हैं तो आपके लिए मुद्दा क्या होगा?
हमारे लिए मुद्दा क्षेत्र का विकास। क्षेत्र में विगत तीस वर्षों से एक ही परिवार का शासन चला आ रहा है और पूरा क्षेत्र एकदम विकास से एकदम मरहूम हो गया है। उसको फिर से विकास की पटरी पर लाना है, यही मेरा मुद्दा होगा।
Anant Singh वहां से विधायक रह चुके हैं और अभी विधायक हैं भी, लेकिन अब वो आरजेडी ज्वाइन करने वाले हैं। ऐसे में ऐसा नहीं लगता कि JDU की तरफ से आप और Anant Singh तो कठोर चुनौती होगी आपके लिए? क्या अनंत सिंह की अनंत कथाएं खत्म होंगी?
जी, पहले भी हम अनंत सिंह के ही खिलाफ में रहते थे और हम लोजपा से लड़ते थे और वो जदयू से रहते थे। बहुत ही कम वोटों से मेरा और माननीय मुख्यमंत्री का वो संसदीय क्षेत्र रहा है, लगातार पांच बार रहा है। उस, उसके बाद भी मान लीजिए उनका विधायक भी होता रहा है वहाँ से। अभी सांसद राजीव रंजन सिंह ललन बाबू हैं, तो वो सीट जो है जदयू के फेवर में सब दिन रहा है। और मैं हार का मेरा मुख्य कारण यही होता था कि मैं जदयू के विपक्ष में रहता था। और इस बार हम जदयू से प्रयासरत हैं, तो इस बार हमारा लग रहा है कि हम अनंत कथा इस बार समाप्त कर देंगे।
तो लगता है कि JDU से अगर टिकट मिलता है तो अनंत सिंह पर भारी पड़ेगा।
जी, अनंत सिंह को इस बार हर हाल में जिस व्यक्ति को अनंत सिंह अपने कार्यकाल में वो माननीय लालू यादव जी के बारे में, उनके पूरे खानदान के बारे में, एक एक व्यक्ति के बारे में वो चोर कहते थे, आज उसी के गोद में बैठ करके गए हैं राजनीति करने के लिए। पूरे bihar के भूमिहारों को उन्होंने शर्मसार करने का काम किया है। पूरा bihar पिछले बार जो विधानसभा का चुनाव हुआ था उसमें लालू यादव कोई ऐसा स्टेज नहीं है, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें उन्होंने भूमिहारों को गाली नहीं दिया है। और केवल इस व्यक्ति के कारण, अनंत सिंह के कारण, और किसी भूमिहार को एक भी टिकट भी नहीं मिला था आरजेडी से। और इस बार आरजेडी से इन्हीं को, जिसके वो मैंने लालू यादव सब जगह गाली देते थे, आज उन्हीं को प्रस्तावित कर रहे हैं mokama vidhan sabha के लिए। तो मोकामा के लोगों को इस पर सोचना होगा, पूरे bihar के लोगों को सोचना होगा कि किस तरह के लोगों को लालू यादव ले गए हैं अपने स्वार्थ के कारण, और लोगों को उसका स्वार्थ का जो है जवाब मिलेगा।
बिल्कुल, क्या लगता है, क्योंकि अनंत सिंह हमेशा से ये दावा ठोकते आए हैं कि जितने भूमिहार हैं मोकामा के वो उनके पक्ष में है, तो भूमिहार का वोट बैंक आपके पक्ष में आएगा?
भूमिहार का वोट बैंक उनके पक्ष में था, ऐसा बात नहीं है। पिछले विधानसभा चुनाव में हम भी उनसे सत्रह सौ वोट से दो हज़ार वोट से हम हारे हैं, तो ऐसा बात नहीं है, रहता था दोनों तरफ। लेकिन पिछले बार जो विधानसभा का चुनाव हुआ, लालू यादव ने एक मोकामा का त्याग करके पूरे bihar में भूमिहारों को गाली देने का काम किया, अनंत सिंह का नाम ले लेकर के स्टेज पर, और मोकामा का भूमिहार जो है अनंत सिंह के फेवर में एकजुट हुआ, ऐसा बात है। लेकिन इस बार परिदृश्य चेंज रहेगा,
तो आपको क्यों लगता है कि मोकामा के लोगों को आप पर भरोसा करना चाहिए, क्योंकि अनंत सिंह ऑलरेडी वहां से विधायक रह चुके हैं। ऐसे ऐसे में आपको क्या लगता है कि आप पर लोगों को भरोसा क्यों करना चाहिए?
भरोसा करना चाहिए। पंद्रह साल ये रहे, पंद्रह साल इनका भाई दिलीप सिंह रहे, और मोकामा क्षेत्र से पूरा जितने कल कारखाना फैक्ट्री, चार चार फैक्ट्री था, सब के सब इनके कार्यकाल में बंद हो गया। और मोकामा में बेरोजगारी का आलम है, सारा युवा बेरोजगार है, और सरकार का कोई भी जो मिलता भी है एनडीए सरकार से केंद्र सरकार से या bihar सरकार से कोई भी योजना मिलता है जिसको कि mokama में विधायक के द्वारा ठीक ढंग से लागू नहीं किया जाता है। और हम आने वाले समय में अपने युवाओं को, अपने लोगों को उसका मार्गदर्शन करके और जितने भी चीज़ है उससे सब उसको हम लाभान्वित करने का प्रयास करेंगे।
बिल्कुल, आपने कहा कि युवाओं पर फोकस नहीं किया जाता है। ऐसे में तेजस्वी यादव लगातार बेरोजगारी का मुद्दा उठा रहे हैं, रोजगार देने की बात कर रहे हैं, तो ऐसे में नहीं लगता है कि तेजस्वी यादव एक चुनौती होंगे आपके लिए?
तेजस्वी यादव के माताजी पिताजी पंद्रह साल रह चुके हैं। अब कितना का रोजगार दिए, कितना को बेरोजगार किए, वो लोगों से छुपा हुआ नहीं है। माता पिता को लोग देख चुका है, अब पुत्र पर कितना भरोसा करेगा ये तो समय ही बताएगा।
आपको क्या लगता है तेजस्वी यादव में दम है क्या आपसे लड़ने के लिए?
तेजस्वी यादव में कोई दम नहीं है। उनको पहले पंद्रह साल उनके परिवार को परख चुका है। सोच सकते हैं जिसका माने माता पिता दो दो बार माने पंद्रह साल मुख्यमंत्री रहे, और वो अब खुद पढ़ाई नहीं कर सका, खुद आज माने मेट्रिकुलेशन भी नहीं कर सका, वो दूसरों को क्या रोजगार देगा। ये तो जनता को बरगलाने के लिए रोजगार की बातें किया जा रहा है। ये सब जनता को समझना है।
अगर आप JDU से वहां ताल ठोकते हैं और आपकी किस्मत वहां पर चमक जाती है, आप विधायक बन जाते हैं, पाँच साल के लिए आपको मौका मिलता है, तो आप क्या कीजिएगा?
क्षेत्र का विकास करेंगे, जो तीस सालों से पिछड़ा है हमारा mokama, जब से हमारे सांसद आदरणीय ललन बाबू बने हैं, क्षेत्र में विकास का लगातार काम चल रहा है। और जो जो बचा हुआ काम है, हम आदरणीय ललन बाबू माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से मिल करके अपने क्षेत्र का जो भी समस्या है उस समस्या को सरजमीन पर लाएंगे और अपने क्षेत्र का विकास करेंगे।
तो साफ तौर पे कहना है कि इस बार Anant Singh कोई चुनौती नहीं है, तेजस्वी यादव कोई चुनौती नहीं है। JDU पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में उतरेगी और मुख्यमंत्री ही एक बार फिर से मुख्यमंत्री का सेहरा सजाएंगे। यानी कि नीतीश कुमार भी एक बार फिर से नीतीश कुमार ही bihar के मुख्यमंत्री होंगे, bihar के राजकुमार होंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।